देखते ही देखते वो सबका प्यारा बन गया। सब पे उसने अपना जादू कर दिया, सबके दिलों पे छा गया वो। फ्रेंड्स, इसे English में कैसे कह सकते हैं? इस वीडियो में मैंने हिंदी का एक बहुत ही पॉपुलर फ्रेज लिया है, देखते ही देखते। हम काफ़ी बार ऐसी बातें करते हैं, देखते ही देखते ऐसा हो गया, देखते ही देखते वैसा हो गया। उन बातों को English में कैसे कह सकते हैं, आप इस वीडियो से सीखेंगे और आपकी प्रैक्टिस भी मैं इसी वीडियो में करा दूंगा। मैं कुछ सेंटेंसेस बोलूँगा, मेरे बोलने से पहले आप उन्हें ट्रांसलेट करने की कोशिश कीजिए। इस तरह से आपकी ट्रांसलेशन एक्सरसाइज की प्रैक्टिस हो जाएगी और उसी के थ्रू आप सीख जाएंगे बहुत सारे सेंटेंसेस को English में कैसे ट्रांसलेट कर सकते हैं। यहाँ से काफ़ी सारे सेंटेंसेस मैं आपको देने वाला हूँ as examples. Make sure that you watch the video till the end so you don't miss anything. देखते ही देखते वो सबका प्यारा बन गया। इसके लिए हम English में ऐसे कह सकते हैं, as I watched he endeared himself to everyone. As I watched यानी मैं देख रहा था और देखते ही देखते मैं क्या देख रहा हूँ कि वो सबका प्यारा बन गया। ही इंडियर्ड हिमसेल्फ, उसने अपने आप को इंडियर कर लिया। अगर कोई अपने आप को इंडियर कर देता है मतलब दूसरों का प्यारा बन जाता है, यानी फिर उसे दूसरे लोग पसंद करने लग जाते हैं। एज I watched यानी मैं देख ही रहा था, देखते देखते ही endeared himself to everyone यानी अपने आप को इंडियर कर लिया उसने, सब उसको पसंद करने लगे। तो इस तरह से आप कह सकते हैं एज I watched. आई की जगह कोई और भी सब्जेक्ट आ सकता है कि वो कुछ कर रहा था और उसके देखते देखते as he watched something happened, as I watched, as we watched something happened. देखते ही देखते उसका गुस्सा उस पर हावी हो गया। इसके लिए आप English में क्या कहेंगे? इसे कह सकते हैं as I watched his anger overpowered him. As I watched यानी मैं देख रहा था, मेरी आंखों के सामने ऐसा हो रहा था, पहले तो गुस्से में नहीं था, मगर देखते ही देखते as I watched his anger overpowered him. Overpower. If something overpowers you, it controls you and you can't control it anymore. As I watched, his anger got the better of him. Got the better of him. Another phrase. If something gets the better of you, it means it overpowers you. You can no longer control it. It is controlling you. So, it got the better of you. You can also say it got the best of him. It got the best of him. As I watched, his anger got the best of him. वो देखते ही देखते गायब हो गई। As I watched, she disappeared. As I watched, she disappeared. मैं उसे देख रहा था and she disappeared. इसे ऐसे भी कह सकते हैं, she disappeared in a flash. She disappeared in a flash. देखते ही देखते कहने का मतलब क्या है कि फौरन हो गई, तुरंत हो गई, झट से हो गई, फटाफट हो गई। तो कोई भी ऐसा फ्रेज जो ऐसा कहता है जिसका मतलब है कि फटाफट, जल्दी से, उसका हम यूज़ करते हैं इसे कहने के लिए, कर सकते हैं। She disappeared in a flash.
In a flash, वो देखते ही देखते चलना सीख गया। So we're talking about a kid, a kid, some kid learned to walk. He learned to walk in no time. He learned to walk in no time. तो फ्रेंड्स, इस फ्रेज का मतलब है कोई चीज़ जल्दी हो जाती है, ज़्यादा वक्त नहीं लगता उसमें। Something happens in no time मतलब कि जल्दी से हो जाती है। इसको हम फिगरेटिवली भी बहुत बार यूज़ कर सकते हैं। इतनी जल्दी भी कुछ नहीं हो रहा होगा, लेकिन हम ऐसे बढ़ा चढ़ा कर बोलते हैं ना कि बहुत ही जल्दी हो गया। He learn to walk in no time, मतलब कहने वाले का ये मतलब है कि इसमें यूजुअली बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, लेकिन इतना टाइम नहीं लगा। So he learn to walk in no time, time तो लगा ही नहीं, फटाफट सीख गया वो। हमारी बेटी देखते ही देखते पंद्रह साल की भी हो गई। कैसे कह सकते हैं इस English में? Our daughter turned fifteen years old in no time. Our daughter turned fifteen years old in no time, मतलब कि पता ही नहीं चला, पंद्रह साल की हो भी गई वो। तुम देखते ही देखते तैरना सीख जाओगे, यानी हम कहना चाह रहे हैं कि टाइम नहीं लगेगा तुम्हें सीखने में, सीख जाओगे देखते ही देखते। You will learn to swim in no time. You will learn to swim in no time. इसे ऐसे भी कह सकते हैं, you will learn to swim before you know it. Before you know it, before you even know it, यानी तुम्हें तो पता भी नहीं चलेगा, देखते देखते सीख जाओगे। वो देखते ही देखते एक राजा से भिखारी बन गया। कहाँ वो तो एक राजा था, मतलब बहुत अमीर था, अब वो भिखारी बन गया। He became a beggar from a king in no time. He became a beggar from a king in no time. It happened in no time. It happened very quickly. देखते देखते आपकी सारी मनोकामनाएं पूरी हो जाएंगी। English में कहेंगे all your desires will be fulfilled in no time. All your desires will be fulfilled in no time. Desire मतलब मनोकामना, they will be fulfilled in no time मतलब कि जल्द ही पूरी हो जाएंगी। उसने देखते ही देखते मेरे सारे शक दूर कर दिए। English में कहेंगे he dispelled all my doubts in no time. In no time मतलब जल्दी से कर दिए। He didn't take long in it. He dispelled all my doubts in no time. He dispelled all my doubts instantly. Something happens instantly, it happens immediately, in the blink of an eye, in the twinkling of an eye. There could be a large number of ways to say one thing in English. It happens in all the languages. When you want to say something, you can say it in multiple ways, irrespective of the language. In every language, there are multiple ways to say one thing. It varies from person to person and their ways of communicating, their ways of expressing themselves. देखते ही देखते पूरा दिन बीत गया। मुझे तो लग रहा था मैं बोर हो जाऊंगा, but no, it didn't happen. देखते देखते पूरा दिन कट भी गया, पता ही नहीं चला। The entire day passed in no time. The entire day passed in no time. When something happens in no time, it means it happens quickly.
It doesn't take long. You don't get bored. You don't feel bored or dull. Like it happens in no time. I hope you have enjoyed watching this video. If you want to keep improving your English just like this, don't forget to subscribe to this channel if you haven't already. Thank you very much for watching this video. We'll talk in the next one. Till then, take care and bye bye.